आईयो सीयल अपने नए प्रांट के लिए हरपुर से रिफाइनरी थाना जाने वाले सरत को बंद करके डाइवर्जन करना चाहती है वहीं ग्रामीड इस बात पर आले हैं ग्रामीडो का कहना की रास्ता इलाके होने से आसपास के कई गाउं का आवा गमन ठप हो जाएगा जिससे लोगों को घून कर जाना पड़ेगा गुरुवार की देरात आईयो सीयल चोरी चीपे रास्ता बंद करवाने का कंस्ट्रक्शन काम करवा रही थी जिसका विरोग ग्रामीडों ने किया आज बेगू सराय के गोविंदपुर में इस मामले को लेकर सर्वदली बैठकी के जिसमें CPI की जिला मंतरी अपधेश कुमार राजत के किसान प्रकोस्ट अध्यक्ष निशान्थ कुमार एवं कॉंग्रेस नेता तदा ग्रामीड आर्पी भारत के लिए नभी आलम की रिपॉट्ट अपने कम नहीं होगा उन्होंने अपने वरिये पता अधिकारी को भी सुचना दी फोन से उसके बाद कल ही रात में वरोनी पर घंड के जो है स्टीओ साब वीडियो साहब और सदर स्टीओ साब से बात हुई तक कोई लिषकर्स नहीं निकलता है तब तक वहां पर रिफांडी को आदेश दिया गया कोई भी काम अन्स्ट्रक्शन का नहीं होगा और हमने सबने अगर वहां पर चोड़ी चीपे इस तरह कोई भी काम होता है और अगर उसको विरोध करने पर किसी परकार का बबाल या क इसी प्रकार का हथसा होता है दुर घटना होती है उसके रूप उसमें पुन रूप से जिनमेदार रिफाइंडी के एडी होंगे और जिला पलसासना के जहां पर यह कार्ण चल दा है वहां कितने लोग महां हैं कितने घर होंगे लगभव वहां पर हजारों गउंग है 15-20 के ही बॉंडरी बॉल से रोड का थोरा सा चोड़ी करन कर दिया है जो कि आपको बताद उससे चोड़ी करन कर दिया है जिसमें कि दो बड़ी गारियां एक साथ कभी भी क्रोस नहीं कर सकती है एक बात दूसरी बात वो गाउं है गाउं रोड पे ही घर दमदान निर्मान का बरोसा लालस्टी टीम्टी बार्स हर निर्मान के लिए उप्योग लालस्टी टीम्टी बार्स रिष्टा मजबूती का